एक और मुद्धा जो की पिछले चार पांच सालों में रहा है और वो है एक फार्मर एजिटेशन का मुद्धा पहले आप लोगों आप फार्मर के लिए एक नया कानून लेकर आए फिर आपने उस कानून को विड्रॉ किया अभी हाल फिलहाल फिर प्रदर्शन हो रहा है फार ने ठीक से रखना ही पा रहा है वो समझ लिए जो फार्मर से संबंधित बिल था जो भी ड्रॉ करना पड़ा है जी हम लोगों को भी लगा कि साइध हम उनके हिट के लिए ले आये थे एकितानों के हिट में था लेकिन साइध जिस तरीके से यह बात उन तक पहुंच जानी नहीं पहुच पाई जी क्योंकि बहुत लोगों का मैंना है कि बॉर्ड रिफार्म था बहुत लोगों का मानना था पार्मर्स के लिए बहुत अच्छा था मुखना पूच। के हम लोगों की बात तो बराबर किसानों से होती रहती है अभी पंजाब के कुछ किसानों ने यो अंदोलंग किया था आपने देखा होगा तिन-तिन मंतरी हमारे बराबर उनसे संबाद करने के लिए पंजाब में जा रहे देज़ बराबर गए और चारचार 6 गंटे तक चाहता हूँ कि डेश के किसानों की आमदनी बड़े है उनको उनकी फसल की उचित कीमत बिले है ये हमारी सरकार की सोच है फार्मर इंकम को डबल करने की जो बात करते थे वो वैसे ही चालू रहे है जो हमलों का संकल्प है वह काफी हद तक पूरा हुआ है आगे और पूरा किसानों को एसिस्ट करने के लिए ताकि अपने अपनी फसल यदि वह कुछ उगाना शाहते हैं अत्वा कोई नई फसल डालते हैं तो उसमें बहुत सारी फर्ट लाजियर की जरुरत होती है पानी की जरुरत होती है कीटना तक दौाओं की जरुरत होती है कई ऐसा नहों की भाउ में यह सब सारे कामों न कर सकें यह दोएं खाद यह सब न खरी सके इफले प्रद्वान मंत्रि किसान समान नेडी के अंतरगत शेज़ार रूपया प्रतिवर्स किसानों को हमरी प्रद्वान मंत्रिजी मोहिया भी कराते हैं